तो कैसे हो दोस्तो स्वग्ध है आपका Empire of Clash की एक और मज़दार वीडियो में अगर आपको याद हो तो मैंने कुछ समय पहले एक theory वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने पैका का secret रिवील किया था और क्यूंकि आपको वो वीडियो अच्छी लगी थी मैं आज एक और theory के साथ आ गया हूँ और ये कोई class की boring theory नहीं होने वाली है क्योंकि हम साथ में इस पर काम करेंगे आज मैं बाज करने वाला हूँ builder के बारे में हाँ builder हम सब का favorite जो कमाल की building बनाता है और हमेशा हस्ता रहता है वो ही builder जिसको building बनाना इतना पसंद है कि एक समय वो building बनाने से ही मेल के पीछे builder की एक dark side ship है तो आईए जानते हैं इसके बारे में इस वीडियो में और इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ एक disclaimer इस वीडियो को story वीडियो से mix मत करना और साथ में इससे पहले कि मैं आज की वीडियो शुरू करूँ अगर आपको ऐसे ही मज़दार वीडियो पसंद है और आप में एक जानने की इच्छा रहती है तो इस चैनल को जूरू सब subscribe करेगा और साथ में notification bell को दबाना मत बुलेगा क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो से लाता रहता हूं तो चलो आगे बढ़ते हैं बिल्डर एक perfect character है जिसके सिर्फ दो ही काम है building बनाना और सोना पर इतना perfect character बुरा कैसे हो सकता है अगर आप ही ऐसा ही सोच रहे हैं तो बने रहें क्योंकि मेरी सर्थ में मुझे कुछ अजीब चीज़ें पता जली जो आपकी बिल्डर को देखने के नजरिये को ही बदल दे तो अगर आपको याद हो आपका पहली बार clash of clan खेलने का experience जब आप clash of clan को पहली बार खेलते हो जिस समय में हम clap lady और game के villain goblin king से मिलते हैं तो अगर आप याद करो उस समय पर सिर्फ clap lady और goblin king ही नहीं थे जिससे हम मिलते हैं तो उस समय पर builder P वही था जो अपनी builder hut में सो रह और अपनी शांदार cannon की मदद से builder हमें goblin king से बचा लेता है और एक hero बन जाता है पर जब हम goblin village में पहली बार wizards के साथ attack करने के लिए जाते हैं तो कई सारे ने सवाल पैदा हो जाते हैं जैसे कि जब मैंने पहली बार वहां वही cannon देखी जो clash village में भी थी मैंने अपने कि clash village में सिर्फ एक ही troop building मनाना जानती है और वह है builder तो क्या ऐसा हो सकता है कि builder ने ही goblin king को वह cannon मना कर दी थी और अपनी research में मैंने पहले यही माना कि ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि हो सकता है कि goblin ने वह village से चोरी की हो पर मेरा यह मानना गलत था क्योंकि जैसे ही हम दूसरी ब tower, mortar, inferno tower, air defense वह तो अभी clash village में उस town hall पर तो थे ही नहीं और वह बाद में unlock होने थे जिसका यह मतलब हुआ कि goblin king को किसी ने वह बना कर दिये थे और सिर्फ builder ही है जो building बनाना जानता है तो इसका यह मतलब हुआ कि builder ने वह goblin king को बना कर दिये थे और goblin king तो एक नाम था ज builder का कोई connection ही नहीं है तो आप थोड़ा हिरान हो सकते हो अगर आप clash of clans में goblin map खेलेंगे तो आप दो builders को goblin village के एक level fort knob में देख सकते हो तो क्या इतने समय से builder ही था जो अपने जादू ही हतोड़े से clash village में हर चीज को control करता था हर एक building को बनाता था और clash of clans की troop को मजबूर करता था कि वो resource को लूटे ताकि वो और भी जादा building बना सके क्या यही कारण है कि वो अपनी चीत को देकर हमेशा मुस्कराता रहता है पर यह सिर्फ एक theory है empire of clash की theory और क्या पता यह theory गलत भी हो और goblin king की story में जो मैंने आपको बताया था कि goblin king ने time travel किया था क्या पता वो से ही हो पर जो भी हो फैसला आप ही को लेना है कि क्या builder की dark side है या नहीं तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आए होगी अगर आपको ऐसी theories पसंद है और अगर आप और भी theories देखना चाहते हो किसी और troop की या फिर किसी और game क तो comments में जरूर लिखिएगा कि आप ऐसी वीडियो देखना चाहेंगे और साथ में आप comments में ये भी लिखिएगा कि आप अगली story किस की देखना चाहोगे town hall 13, battle healer की, archer की या फिर आप किसी और तेरा की वीडियो देखना चाहोगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही दो दोस्तों देखने के चुकरिया फिर मिलते हैं और मजदार वीडियो के साथ देखने के चुकरिया फिर मिलते हैं झाल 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 झाल